इस समय भारतवर्ष में बहुत राजनीतिक बवाल मचा हुआ है। एक तरफ केंद्र सरकार ने भ्रष्टाचार के विरुद्ध जैसे लंबी मुहिम छेड़ दी है, तो दूसरी तरफ न केवल आंतरिक विरोध बल्कि ऐसे लोग मनमानी करने में लगे हुए हैं जिसको अमल में लाने के लिए कई देशों से कार्रवाइयाँ की जा रही हैं और जिनका असर भारत में देखने को मिल रहा है। हम उन सब की चर्चा नहीं करेंगे। मेरी चिंता राहुल गांधी को लेकर है और मैं आज अभी राहुल गांधी की जन्मपत्रिका का विश्लेषण न करके उनकी मां श्रीमती सोनिया गांधी की जन्मपत्रिका से राहुल गांधी के भविष्य को लेकर विश्लेषण करेंगे, भविष्यवाणी करेंगे। इस समय मेरे सामने श्रीमती सोनिया गांधी की जन्मपत्रिका है जो कि कर्क लग्न की है। उनका जन्म 9 दिसंबर 1946 को लुसियाना इटली में हुआ है। इस कुंडली का मुझे अच्छा अध्ययन इसलिए है कि मेरी मासिक ज्योतिष पत्रिका ज्योतिष मंथन के 1999 के इश्यू में ही सोनिया गांधी प्रधानमंत्री नहीं बनेंगी इसकी भविष्यवाणियां कर दी थी। अब जब मैंने इन दिनों देखा कि वही ग्रह स्थितियां आ रही हैं, शनिदेव उसी स्थिति में आ रहे हैं जिस स्थिति में उन्होंने हमेशा श्रीमती सोनिया गांधी को नुकसान दिया है। जब जब उनके दशम भाव पर शनि की दृष्टि पड़ी है तब तब उन्हें पराजय सहन करनी पड़ी है, चाहे अटल बिहारी वाजपेयी रहे हों सामने, चाहे कोई और परिस्थितियां रही हों। और अब मुझे यही चिंता है कि वो शनिदेव उनकी जन्म लग्न जो कि कर्क है उससे अष्टम भाव में आए हुए हैं और वहाँ रहते हुए एक तरफ तो उनके दशम भाव पर तीसरी दृष्टि है और दूसरी तरफ उनकी दशम दृष्टि उनके पंचम भाव पर है जो कि श्रीमती सोनिया गांधी के पुत्र का भाव है। अब कुंभ में शनि 29 मार्च 2025 तक रहेंगे। क्या सोनिया गांधी और राहुल गांधी के नुकसान की जो अवधि है वो कम से कम मार्च 2025 तक है। न केवल शनि, एक और अंतर्दशा है। श्रीमती सोनिया गांधी इस समय शुक्र महादशा में चल रही हैं और सूर्य अंतर्दशा में चल रही हैं। सूर्य उनके दूसरे भाव के स्वामी हैं जो कि मारक भाव है। और कहाँ बैठे हैं वो सूर्य जिनकी अंतर्दशा चल रही है? सोनिया गांधी जी की जन्मपत्रिका के पांचवें भाव में, जो कि पुत्र भाव है। जैसे कि शनि ही नहीं, सूर्य भी उनको नुकसान देने पर आमादा है। और ये अंतर्दशा सूर्य की कम से कम मार्च 2024 तक है। ये तो वही बात हुई, करेला और नीम चढ़ा। तो क्या इस जन्मपत्रिका के आधार पर हम कह सकते हैं कि श्री राहुल गांधी को बहुत जल्दी रिलीफ नहीं मिलेगा? सूर्य का षडबल राज्यों के लिए बहुत ज़्यादा जरूरी है। मैंने कई बड़े राजनेताओं की कुंडली में देखा है कि सूर्य का षडबल कमजोर हो तो वो मुख्य पद तक नहीं पहुंच पाते। लाल कृष्ण आडवाणी जी, राजनाथ सिंह जी और अब सोनिया गांधी जी, मैं 50 उदाहरण और भी दे सकता हूँ। वो अपने लक्ष्य तक पूरे नहीं पहुंच पाते, जो उनके स्वप्न हैं, जो कामनाएं हैं, जिसके लिए वो अपने आप को अधिकृत समझते हैं, वहाँ तक नहीं पहुंच पाते। श्रीमती सोनिया गांधी की जन्मपत्रिका में सूर्य का षडबल 1.00 के स्थान पर 0.63 है, बहुत कम है। उस पर भी एक राजयोग के लिए, एक राजयोग के परीक्षण के लिए हम लोग दशमांश कुंडली का अध्ययन करते हैं। उनकी दशमांश कुंडली तुला लग्न की और शनि का संबंध उनके पांचवें भाव से, यानी वही शनि दशांश कुंडली में पंचम भाव में है। उनकी दशांश कुंडली में जो चंद्रमा है वो बहुत अच्छी पोजीशन में नहीं है और राजयोग देने की स्थिति में नहीं है। हम यह कह सकते हैं कि शनि का गोचर जब जब सोनिया गांधी जी के दशम भाव को प्रभावित कर रहा है, वो किसी न किसी श्रेय से वंचित रह गई हैं। और अब यही शनि न केवल उनको स्वयं को बल्कि उनके पुत्र को भी प्रभावित कर रहा है। फिर शनि उनके दूसरे भाव को देख रहे हैं इस समय, मारक भाव को, और मारक भाव की अंतर्दशा चल रही है। मेरी सलाह है श्रीमती सोनिया गांधी और राहुल गांधी जी ने ज्योतिष पद्धति से सवा सवा लाख जप के 21 अनुष्ठान कराकर शनि को प्रसन्न किया, तभी शनिदेव उन्हें मुक्ति देंगे, अन्यथा उनका राजनैतिक नुकसान निश्चित है।